दोस्तों, एक व्यक्ति ने हमसे सवाल पूछे हैं कि मात्र हम दस हज़ार के महीना कमाते हैं और दस हज़ार में आज के डेट में महँगाई के दौर पे फैमिली चलाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है, तो क्या हम दस हज़ार के महीना जब कमाते हैं तो क्या हम पैसा बचा सकते हैं अपने भविष्य के लिए? लाख दो लाख नहीं बल्कि करोड़ों रुपया बचा सकते हैं। कैसे बचाना है देख लीजिए। अब ये समझिएगा कि हम दस हज़ार के महीना कमाते हैं, फैमिली चलाने में, बच्चों को पढ़ाने में या कुछ भी करने में दस हज़ार का महीना मेरा ऐसा ही वेस्ट हो जाता है और दस हज़ार महीना ही कमाते हैं, तो हम पैसा बचा ही नहीं रहे हैं तो कहाँ से इन्वेस्टमेंट करेंगे? बहुत सारे लोग के मन में ये सवाल रहता है। लेकिन आज हम बताने वाले हैं कि सिर्फ अगर आप दस हज़ार का महीना कमाते हैं तो उतना से भी करोड़ों रुपया एकत्रित कर सकते हैं और करोड़ों रुपया बन सकते हैं। इतना ज़्यादा ब्याज मिलने वाला है, एक ऐसा प्लेटफॉर्म आप लोग को बताने वाला हूँ। तो वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाला है, लास्ट तक देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों को छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा और दोस्तों के पास शेयर कर लीजिएगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हम मान लीजिए कि कोई व्यक्ति है जो कि दस हज़ार रुपया पर मंथ कमाता है, दस हज़ार रुपया पर मंथ कमाता है। अब क्या दस हज़ार रुपया में से अपना फैमिली चला सकता है? फैमिली चलाना मुश्किल हो जा, हो गया है तो इन्वेस्टमेंट कहाँ से करेगा? जब फैमिली इतना में नहीं चल रहा है दस हज़ार में, तो वही इन्वेस्टमेंट कहाँ से करेगा? तो हम बताने वाले हैं कि सिर्फ और सिर्फ दस हज़ार रुपया में अपना फैमिली भी चलाइएगा और इन्वेस्टमेंट भी करिएगा और करोड़ों रुपया एकत्रित भी करिएगा। बशर्ते बहुत ही गौर से समझना होगा, आप बहुत ही अच्छे से मेरे वीडियो को फॉलो अप करना पड़ेगा। अब देख लीजिए कैसे करना है। तो सबसे पहले आप लोग को बता दूं, स्टॉक के नाम आप लोग सुने होंगे, जो लोग नहीं सुने हैं वो लोग जान जाएं कि स्टॉक का मतलब हो गया कि जो शेयर में मेरा पैसा लगाया जाता है, जो शेयर में पैसा लगाया जाता है उससे वो पैसा स्टॉक में ही जाता है। देखिए स्टॉक में जो पैसा हम इन्वेस्टमेंट करने का जो तरीका होता है ना, अलग-अलग होता है। और स्टॉक में तीन रास्ते आ जाते हैं मेरे सामने। तीन रास्ते कौन-कौन से आ जाते हैं इसके बारे में थोड़ा गौर से समझ लीजिए। यहाँ पे हो जाता है मेरा mutual funds, यहाँ पे आ गया मेरा एक नंबर में mutual funds, दूसरा हो गया शेयर बाई, और तीसरा हो गया आपका ट्रेडिंग। तीनों में पहले अंतर समझ लीजिए, उसके बाद से हम बताते हैं। इसका हम नाम ही नहीं रखेंगे क्योंकि हम इसके बारे में चर्चा ही नहीं करना है, इसका भी हम नाम नहीं रखेंगे। अब मेरे सामने एक आ गया है mutual funds. तो हमको इस प्रकार से पैसा इन्वेस्टमेंट करना है कि मान लीजिए हम दस हज़ार रुपया salary उठा रहे हैं, तो उसमें से हम अगर एक हज़ार रुपया या छः सौ या पाँच सौ रुपया इन्वेस्टमेंट करें तो इसमें मेरा घाटा नहीं लगे। अगर छः सौ रुपया हम स्टॉक में झोंक दिए और मेरा पैसा डूब गया तो बहुत ज़्यादा दर्द महसूस होगा, क्योंकि हम दस हज़ार का महीना कमा रहे हैं, ज़्यादा तो पैसा कमा नहीं रहे हैं। इसी प्रकार से हमको देखिए mutual funds में पैसा इन्वेस्टमेंट करना है, क्योंकि mutual funds का जो पैसा होता है ना डायरेक्ट शेयर में नहीं जाता है, डायरेक्ट ट्रेडिंग में नहीं जाता है। mutual funds का जो पैसा है mutual funds में हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं और ये जो पैसा है ये स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करता है, शेयर मार्केट में पैसा अपना ये डालता है। तो हम किसको पैसा देंगे? तो mutual funds को। और mutual funds में भी दो रास्ते होते हैं, एक होता है एस I P और दूसरा होता है और दूसरा होता है आपका लंपसम। एक होता है एस I P और दूसरा होता है लंपसम। अब लंपसम का मतलब हो गया कि हमारे पास कहीं से पैसा आया, एक लाख दो लाख या कितना भी ज़्यादा अमाउंट आया और एक बार में लगा दिए इसमें और हमारा इसमें ब्याज बढ़ रहा है। तो हमारे पास अगर दस हज़ार का महीना आ रहा है तो ज़्यादा तो अमाउंट है नहीं कि हम लमसम करा लेंगे तो हमको ब्याज मिलता रहेगा। हमको ध्यान देना है क्या पे, एस I P पे। तो एस I P के बारे में एक चीज़ समझ लीजिए कि जिस प्रकार से हम बीमा जमा करते हैं ना, एल आई सी खुलवाते हैं या अपने बच्चों के लिए जो कन्या समृद्धि योजना में पैसा इन्वेस्टमेंट करते हैं, उसी प्रकार से ये भी होता है एस I P. लेकिन अगर आप एफ डी कराते हैं बैंक में, कितना परसेंट मिलता है पैसा? आठ से नौ परसेंट। अगर हम आर डी कराते हैं तो कितना पैसा परसेंट मिलता है? छः से सात परसेंट। अगर हम कहीं से कहीं और पैसा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो कहीं ना कहीं अगर पैसा इन्वेस्टमेंट कर दिए तो उसमें नौ से दस परसेंट, इससे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट इसका नहीं मिल पाता है। लेकिन एक एस I P ऐसा चीज़ है कि चौदह परसेंट से लेकर के आपको छब्बीस परसेंट, तीस परसेंट, सौ परसेंट रिटर्न्स दे सकता है। इसका कोई लिमिट नहीं है कि कितना रिटर्न्स आपको दे देगा, कितना इंटरेस्ट रेट आपको दे देगा। तो एसआईपी के बारे में एक जान लीजिए कि हम कितना पैसा इन्वेस्टमेंट करें और कितना पैसा इन्वेस्टमेंट करें कि हमारे पास कम से कम ek crore रुपया हो जाए। कितना इन्वेस्टमेंट करें कि हमारे पास ek crore रुपया हो जाए। हम एवरेज लेके चलेंगे एक दिन का बीस रुपया, हम बीस रुपया साइड में रखते हैं और तो महीने के कितना हो जाएगा हमारे पास छः सौ रुपया एक मंथ का, छः सौ रुपया पर मंथ अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो कितना हमारे पास पैसा हो जाएगा, क्योंकि एक दिन का मात्र बीस रुपया बच रहा है आपके पास, बीस रुपया ही इन्वेस्टमेंट करके बताएंगे और लॉन्ग टर्म्स के लिए करेंगे ताकि हमारे पास कुछ पैसा ज़्यादा आए। अब देखिए ग्रो एप्लीकेशन में चलते हैं या हम चले जाते हैं डायरेक्ट एसआईपी कैलकुलेटर में और आप लोग को दिखाते हैं कि अगर छः सौ रुपया पर मंथ इन्वेस्टमेंट करिएगा तो कब जा कर के आपके पास ek crore रुपया हो जाएगा। तो चले आए हैं यहाँ पे हम एसआईपी कैलकुलेटर में और आप भी वैसे कर सकते हैं गूगल पे जा करके और एसआईपी कैलकुलेटर जब लिखिएगा तो उसमें आप लोग को दिखा देगा कितने पैसा इन्वेस्टमेंट पर मंथ करना है, कितने परसेंट रखना है, ये आपको हो जाएगा, चेक कर सकते हैं खुद से। तो यहाँ पे बीस परसेंट के रेट से हम यहाँ पे जोड़ते हैं, मिनिमम लेके चलते हैं, ज़्यादा हम इंटरेस्ट रेट लेकर नहीं चलेंगे। छः सौ रुपया पर मंथ लेके चलते हैं और कितने साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, देखिए छः सौ रुपया बीस परसेंट इंटरेस्ट रेट के दर से, क्योंकि इतना इंटरेस्ट रेट मिलना इसमें जेन्युइन है, एसआईपी में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है, आपको तीस परसेंट भी मिल सकता है, साठ परसेंट भी मिल सकता है, लेकिन हम मिनिमम लेके चलते हैं बीस परसेंट और छः सौ रुपया पर मंथ के हिसाब से अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं उनतीस महीने, उनतीस साल के लिए, तो अगर उनतीस साल के लिए लेके चलते हैं तो आपको हम कितना इन्वेस्टमेंट कर देंगे उनतीस साल में छः सौ रुपया महीना के हिसाब से, तो दो लाख आठ हजार आठ सौ रुपया। उनतीस साल लगातार हम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो दो लाख आठ हजार आठ सौ रुपया हम जमा कर पाएंगे। लेकिन वहीं हमको सिर्फ जो इंटरेस्ट रेट होता है, रिटर्न्स जिसको ब्याज बोला जाता है, हमको ब्याज कितना मिल जाएगा, तो एक crore बारह लाख उनासी हजार दो सौ इकहत्तर रुपया हमको ब्याज मिलेगा। और ये, ये मिला करके दोनों हो जाएगा एक crore चौदह लाख अट्ठासी हजार जीरो इकहत्तर इकहत्तर रुपया। इतना ज़्यादा हमको सिर्फ ब्याज मिल जाएगा उनतीस साल में, अगर मात्र छः सौ रुपया हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तब जा कर के। तो जब आपका शादी ब्याह नहीं हुआ है उसी टाइम से अगर आप इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिए हैं एसआईपी में छः सौ रुपया पर मंथ, मान लीजिए आप कहीं जॉब नहीं कर रहे हैं, बीस रुपया आप अपने फैमिली से ले रहे हैं पॉकेट खर्चा के लिए, और वही चीज़ को रोक करके आप पैसा रखते गए रखते गए, एक समय ऐसा आया कि जब आपका बच्चे दो साल तीन साल पाँच साल के हो गए, टाइम में आपके पास पैसा जो है एक crore चौदह लाख अट्ठासी हज़ार इकहत्तर रुपया एकत्रित हो जाएगा। तो एसआईपी ही एक ऐसा चीज़ है, एक जरिया है जो कि सबसे ज़्यादा रिटर्न्स मिलता है। ये जो पैसा है mutual funds का, डायरेक्ट शेयर में स्टॉक में पैसा जाता है, और हम mutual funds में इसलिए इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं कि mutual funds एक ऐसा रास्ता है जो कि हम डायरेक्ट स्टॉक में पैसा नहीं डालते हैं, झोंकते नहीं हैं अपना पैसा। वो पैसा mutual funds को हम देते हैं एसआईपी के जरिए, और उस पैसा को स्टॉक में कौन डालता है, तो mutual funds. इसीलिए मैं बोलता हूँ कि अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो थोड़ा सा रिस्क उठाइए और mutual funds में आप पैसा इन्वेस्टमेंट करिए।